हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जो है एक ऐसी whatsapp से रिलेटेड डेली लाइफ प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे जो कि हम डेली लाइफ में रेगुलर बेस पे फेस करते हैं। और वो प्रॉब्लम ये है कि हम किसी भी पर्सन को डायरेक्टली message सेंड नहीं कर सकते हैं जब तक हम उसका अपने whatsapp के अंदर नंबर सेव ना कर लें। तो इसी प्रॉब्लम को डिस्कस करने के लिए मैंने आज की ये वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए, जो कि डिफरेंट ऐप्स को ना यूज़ करते हुए आपके नॉर्मल whatsapp के अंदर आप डायरेक्टली किसी पर्सन को message सेंड कर पाएंगे विदाउट सेविंग इट्स नंबर। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या और ऐसी ऐप्स है जो इस चीज़ को काम करती है। तो एक जे बी whatsapp और एक एफ एम whatsapp नाम के से ऐप आती है जो कि क्या करेंगी, सेम whatsapp के फीचर्स को ऑपरेट करती है। इसके अंदर आप मल्टीपल नंबर्स को ऑपरेट कर सकते हैं अपने whatsapp के अंदर और किसी भी कॉन्टैक्ट को डायरेक्टली message कर सकते हैं उसका नंबर सेव किए बिना। लेकिन ये प्रॉब्लम जो है हम हमारी नॉर्मल whatsapp के अंदर फेस करते हैं क्योंकि उसके अंदर हम बिना नंबर सेव किए डायरेक्टली message सेंड नहीं कर सकते हैं। तो उस चीज़ को सॉल्व करने के लिए आज की हमारी ये वीडियो है और उसी चीज़ को स्टार्ट करते हैं हमारी इस whatsapp की एक बहुत ही बेहतरीन ट्रिक के साथ। तो चलिए चलते हैं हमारे whatsapp. तो आपको आपके whatsapp के अंदर आना है। यहाँ पे मैं Laptop में अभी whatsapp यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं अभी वेब whatsapp वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप नॉर्मल एंड्रॉयड यूज़र हैं जो कि नॉर्मल फ़ोन के अंदर whatsapp यूज़ करते हैं तो सेम ट्रिक जो है वहाँ पे भी अप्लाई करेंगे तो हंड्रेड परसेंट ये ट्रिक जो है वर्क करेगी। तो इस ट्रिक को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको किसी भी आपके कॉन्टैक्ट पे जाना है जहाँ पे हम रेगुलर बेसिस पे चैट करते हैं। सपोज़ यहाँ पे मेरा होम नाम से कॉन्टैक्ट है जहाँ पे मेरी डेली रेगुलर चैटिंग होती है या कोई भी ऑपरेशंस होते हैं, और वहाँ पे उस चैट के अंदर आपको सिंपली टाइप करना है डब्ल्यू ए डॉट मी यानी कि whatsapp डॉट मी स्लैश, हम यहाँ पे कंट्री कोड डालेंगे जिस कॉन्टैक्ट को आपको message करना है उस पर्सन के नंबर का कंट्री कोड, और सिंपली हम जो है टेन डिजिट नंबर जो है यहाँ पे टाइप कर देंगे और एंटर प्रेस। जैसे ही हम ये message सेंड कर देंगे with the help of enter pressing, हमारे पास एक लिंक जनरेट होगा और उस लिंक पे मुझे सिंपली क्लिक कर देना है। और अभी जैसे कि मैंने आपको बताया मैं whatsapp web यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मेरे पास एक नया टैब ओपन कर रहा है because whatsapp web app जो है डिफरेंट टैब्स पे वर्क करती है। तो यहाँ पे सिंपली मैं क्लिक करूँगा कंटिन्यू टू चैट पे और यूज़ whatsapp web पे। जैसे मैं इस चीज़ को क्लिक करता हूँ मेरा whatsapp जो है दोबारा से ओपन होगा उसी टैब के अंदर, और ये जो हमने लिंक जनरेट किया था किसी कॉन्टैक्ट नंबर को message सेंड करने का जो कि हमारे पास सेव नहीं है, उसका यहाँ पे जो है डायरेक्टली एक चैट बॉक्स ओपन हो जाएगा जहाँ पे हम सिंपली उसे message सेंड कर सकते हैं। सपोज मैंने सेंड किया हाय हाउ आर यू, तो मैं सिंपली इस तरीके से जो है मल्टीपल चैट्स जो है उस पर्सन के साथ कर सकता हूँ विदाउट सेविंग इट्स नंबर। आप देख सकते हैं मेरे पास इस पर्सन का जो है नंबर सेव नहीं है और मैंने सिर्फ क्या किया है, एक सिंपल सा एक नॉर्मल message टाइप किया है W A dot me slash country code, और उसके बाद मैंने जो है सिंपली नंबर टाइप कर दिया जहाँ पे जो है मैंने डायरेक्टली हमारी चैट को स्टार्ट कर लिया। तो एक बेसिक सी टेक्निक है जिसके थ्रू जो है हम हमारे एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर भी और Laptop के अंदर भी अगर हम रेगुलर बेसिस पे whatsapp यूज़ कर रहे हैं तो सिंपली हम क्या करेंगे, एक छोटे सी message को या बोल सकते हैं हम एक छोटे से कोड को टाइप करेंगे जिसकी हेल्प से जो आप किसी भी अनसेव्ड कॉन्टैक्ट पे message कर सकते हैं या फिर उनसे चैट कर सकते हैं।